जय माता दी, नमस्ते। मैं हूं Dharmendra Kumar Mishra और आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में हम लोग रंभा तीज कब है, इसका पूजन विधि क्या है और इसका महत्व क्या है, इसके बारे में इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कि रंभा तीज 2022 में कब है। वर्ष 2022 में रंभा तीज 2 जून 2022 को मनाई जाएगी। प्रतिवर्ष रंभा तीज व्रत ज्येष्ठ शुक्ल पक्ष की तृतीया के तिथि तृतीया तिथि के दिन मनाया जाता है। धार्मिक ग्रंथों के अनुसार रंभा तीज या रम्भा तृतीया व्रत शीघ्र फलदायी व्रत माना जाता है। रम्भा तृतीया व्रत विशेषतः महिलाओं के लिए रखा जाने वाला एक खास व्रत है। रम्भा तृतीया को यह नाम इसलिए मिला क्योंकि रंभा ने इसे सौभाग्य के लिए किया था। हिंदू मान्यता के अनुसार समुद्र मंथन से उत्पन्न हुए चौदह रत्नों में से एक रंभा थी, जो बेहद सुंदरी थी, अतः इसे अप्सरा रंभा की पूजा की जाती है। यह व्रत कुंवारी कन्याएं अच्छे वर की कामना से करती है और विवाहित महिलाएं इस दिन अपने सुहाग की लंबी आयु और बुद्धिमान संतान पाने की इच्छा से यह व्रत रखती है। ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया को महिलाओं द्वारा यह व्रत एक उत्सव के रूप में मनाया जाता है। तो चलिए अब जानते हैं कि रंभा तीज का पूजन कैसे करें। रंभा तीज के दिन यानी ज्येष्ठ शुक्ल पक्ष तृतीया के दिन प्रातः दैनिक कार्यों से निवृत्त होकर स्वच्छ वस्त्र धारण करें। अब पूर्व दिशा की ओर मुख करके बैठें। भगवान सूर्यदेव के लिए दीपक प्रज्वलित करें। इस दिन अप्सरा रंभा की पूजा भी की जाती है। इस दिन विवाहित स्त्रियां पूजन में गेहूं, अनाज और फूल से लक्ष्मी जी की पूजा करती हैं। इस दिन लक्ष्मी जी तथा माता सती को प्रसन्न करने के लिए पूरे विधि विधान से पूजन किया जाता है। कई स्थानों पर विवाहित स्त्रियां चूड़ियों के जोड़े की पूजा करती है, जिसे रंभा और देवी लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है। रम्भा तृतीया का व्रत शिव पार्वती जी की कृपा, श्री गणेश जी की जैसी बुद्धिमान संतान और सुहाग की रक्षा के लिए यह व्रत किया जाता है। पूजन के समय ओम महाकालाय नमः, ओम महालक्ष्मी नमः, ओम महासरस्वती नमः आदि मंत्रों का जाप किया जाता है। रंभा तीज व्रत जिससे घर में किया जाता है वहाँ सुख, समृद्धि, शांति, सुंदरता, पति को लंबी उम्र और मनोकामनाएं पूर्ण होती है। जय माता दी, नमस्ते। अगर आपका कोई और सवाल हो तो Comment में ज़रूर पूछें। जय माता दी।